So doctor Rita, पहले एपिसोड में हमने बात की थी एक, अ, आपके जर्नी की, इन्फ्लुएंसर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी की, अ, विमेन के बिकिनी पहन के स्टेज पे चढ़ने और उससे रिलेटेड टैबूज की और उसको कैसे अपने माइंड को ठीक रखें। इस एपिसोड 2 में हम बात करना चाहेंगे, आप IFBB Pro League जज भी हैं, प्रो कार्ड विनर भी हैं और प्रो लीग जज भी हैं। आपने स्टेज के ऊपर और स्टेज के नीचे दोनों ही जगह काफी समय अब स्पेंड कर लिया है। प्लीज आप हमें IFBB Pro League के जज आप कैसे बने और उसके आगे आपने, अ, अ, आपका काम क्या होता है? मतलब मैं चाहता हूँ कि आप प्रैक्टिकल बात करें कि जजमेंट में हमें फॉर्म दिया जाता है, हमें पहले बताया जाता है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। थोड़ा प्रैक्टिकली आप सबको बताइए कि what is it like, क्योंकि ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, एक दूर की नज़र से दिखता है कि हमें तो यार अंदर भी नहीं जाने दे रहे, हमें तो दूर से ही देखना पड़ रहा है, और ये 5-6 एलीट लोग आगे सबसे आगे बैठ के ऐसे करके देख रहे हैं कुछ, यार क्या रुतबा है इनका। बट I am sure उस रुतबे के पीछे कंधों पे टन टन्स का भार भी होगा।
<laughs>
Please over to you.
Thank you so much. <clears throat> सबसे पहले तो मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि you know in South East Asia I am the only women जज and I am judging all the divisions. So क्योंकि मैं प्रो कार्ड जीता था, जब मैंने जीता था तो मैं uh, uh, उससे पहले बहुत कॉम्पिटिशन्स मैंने एनपीसी में और इंडिया में भी को रिप्रेजेंट किया था, सैन मेरिनो में, स्पेन में और हांगकांग में, कई जगह मैं और कंट्रीज में गई थी। तो I remember the you know meeting in Czechoslovakia, जो स्टीव वेनबर्गर हैं, जो वहाँ पे भी एक ओलंपिया हुआ था, और uh, सारे लोग जो वहाँ एनपीसी में हैं, IFBB Pro League में हैं, मैंने उनके साथ बहुत क्लोजली वहाँ ट्रैवल करके काम किया है।
Okay.
तो एक तो वो मेरे को जानते थे कि मैं मेंस डिवीजन को भी बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करती हूँ।
हम्म।
डेनिस जेम्स जी के साथ जब मैं, जब बिग रामी ओलंपिया के लिए प्रिपेयर कर रहे थे बहुत साल पहले, I think 2012 या 13 में, मैं, मैं उनके साथ जाके काफ़ी दिन रही थी और हम तीनों जाया करते थे जब वो ओलंपिया के लास्ट I think 2 months बचे थे, तो हम लोग फिर बैठ के बात करते थे और मैंने देखा था कि कैसे इन लोगों ने हैबिट बनाई हुई है।
अच्छा। हम्म।
डेनिस जेम्स की बेटी भी जो है वो you know वही बचपन से ही कहती, सब नर्सरी क्लास में भी जब आते थे तो कुछ भी ब्रेड, सैंडविच, बिस्किट्स, बर्गर कुछ लेके आते थे और मैं ओट्स और बॉइल्ड एग लेके आती थी। तो उन्होंने कल्चर कैसे फॉर्म किया है, क्योंकि the essence, the basic you know line in Bodybuilding is कि हम अपनी हैबिट्स को और माइंड को कंडीशन कैसे करें कि हम इसको एक लॉन्ग लाइफ लॉन्ग टारगेट रखें कि हमने अपनी हैबिट्स पे वर्क करना है।
ओह।
तो uh, उनको सबको मालूम था कि मैंने मेंस डिवीजन के साथ uh, काम किया है और टिम गार्डनर बहुत मेरे को पसंद करते थे।
हम्म। हम्म।
शैनन डे के साथ मैं रही हुई हूँ, डेटोना बीच में जब उनका ऑफिस था, अब तो ऑरलैंडो में है।
वाओ।
तो uh, मैं काफ़ी वहाँ रही हुई हूँ और उनको मेरे पे फेथ था। जब मैंने अपना प्रो कार्ड जीता तो यहाँ पे जो प्रमोटर है, मेन प्रमोटर शेरू अंग्रीश जी हैं, अ, मैंने उनको बोला कि हर एथलीट को कभी ना कभी रिटायर होना पड़ता है, चाहे वो कपिल देव हो या सुनील गावस्कर हो या आप सचिन तेंदुलकर हो, तो, तो यंगर लोग भी रिटायर होने लग गए। मुझे कभी तो रिटायर होना पड़ेगा और मैं इस फील्ड से जुड़े रहना चाहती हूँ क्योंकि बहुत इनडायरेक्ट वेज में ये स्पोर्ट जो है it's very close to my heart.
हम्म।
तो uh, मैं एक एग्जाम्पल भी बनना चाहती हूँ to tell the women how to retire, how to retire gracefully. और uh, तो जो एथलीट्स होते हैं वो बहुत लाइमलाइट में होते हैं, लेकिन उसके बाद उनके अंदर एक बहुत विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं।
हम्म। वेरी ब्यूटीफुल। हम्म।
तो आप बहुत काम कर सकते हो और उसको एग्जाम्पल एक सेट करने के लिए एक एजुकेटेड वे में मुझे ऐसा लगता था कि it is my responsibility to show to the world. तो uh, मैंने अपने सारे जो क्वालिफिकेशंस हैं, जैसे मैंने क्वालिफिकेशन करी हैं I S S A से और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया है तमिलनाडु यूनिवर्सिटी से, और मैंने केटल बेल फेडरेशन से जो international institute of kettlebell federation है, पिलाटे इंस्टीट्यूट ऑफ अमेरिका है, अ, वहाँ से मैंने पिलाटे किया है, एडवांस न्यूट्रिशन मैंने प्रोग्रेसिव फिटनेस यूएसए से किया है।
अच्छा।
ऐसे बहुत सारे मेरे पास पूरी लिस्ट है, मैंने पूरी सबमिट करी और मैंने कहा मैंने इतना रिप्रेजेंट किया है, एनपीसी में मैं खुद जा जा के रही हूँ।
वाओ।
तो उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट्स जो थे वो जिम मैनियन और टायलर मैनियन उनको सबमिट किए और फिर उन्होंने बोला ठीक है we will take her exam. और जब एक I F B B pro qualifier हो रहा था तो उन्होंने हमें बोला था कि आप बैठ के जजिंग करो और हम इसको मैच करेंगे कि हेड जज से मैच होता है या नहीं। और उसके बाद उन्होंने मेरी इंटरव्यू ली थी, मेरे साथ डिस्कस किया था, दो तीन दिन मेरे से बात करी थी। ब्रेकफास्ट टेबल पे माज अली थे, Tim Gardner of course he was there. And मैं जुड़ी रही हूँ फ्रॉम विद अ लेडी जो पूरे वुमेन डिविजन्स को आई एफ बी बी में यू नो हेड करती हैं। यू नो उन्होंने हर डिवीजन के बारे में बहुत डिटेल में बोला है। जो सैंडी हैं, she is very very respected, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे नहीं आती but you know we all respect her. जो भी आई एफ बी बी में closely you know senior batch में जुड़े हुए हैं, सब उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उनकी माइंड में बहुत क्लैरिटी है हर डिवीजन को लेकर, खासकर विमेन की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो uh, फिर उन्होंने मेरे एग्जाम्स क्लियर हुए और उन्होंने अप्रूव किया you know as an international जज। तो this is how like I have to tell everybody that how I became an international जज and you know an IFBB Pro League जज। So now after that you know I started judging and uh, it's a process, क्योंकि जजिंग जो है uh, बहुत सारे एथलीट्स जो होते हैं वो स्टेज uh, पर होते हैं और you know बहुत छोटे से टाइम में हमें uh, जज करना होता है।
Wow.
उसके लिए it is an amalgamation of science and art. वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपने बस एनाटॉमिकली स्टडी कर लिया, वो एक आर्ट भी है क्योंकि आपने बैलेंस देखना है, सिमिट्री देखनी है, कंडीशनिंग देखनी है और एक ओवरऑल प्रेजेंस देखनी है। पोजिंग जब हम करते हैं तो आपने इवन अगर आपका बॉडी यू नो उतना कोई वीक पार्ट है, तो इल्यूजन कैसे क्रिएट करनी है कि किस बॉडी को आपने फ्लेयर अप करना है, कहाँ केनी वेलाश है कनेक्टिकट में जो जिनसे डेक्स्टर जैक्सन भी पोजिंग सीखते हैं।
हम्म।
मैं न्यूयॉर्क गई थी तो मैं उनके पास गई थी और यू नो डेक्स्टर जैक्सन को ट्वेंटी इयर्स हो गए एंड लाइक वो ऐसा लगता है कि कभी बंद ही नहीं करेंगे, ही इज लाइक एवरग्रीन और वो हमेशा करते रहते हैं।
ओके। <laughs>
और वो क्या उनको पोजिंग नहीं आती होगी? ऑफ कोर्स उनको आती होगी, लेकिन फिर भी वो ड्राइव कर कर सीखने जाते हैं केनी वेलाश से।
हाँ, हाँ, हाँ।
और मैं जब उनके पास केनी वेलाश के पास गई थी कनेक्टिकट, तो आई वाज ऑब्वियसली मैं फर्स्ट थी इंडिया से, तो उन्होंने न्यू दिल्ली के ऊपर स्टैंप लगाया था मेरे सामने कि अभी मेरे पास कोई भी आए but you are the first.
हाँ।
और उसके बाद मैंने बहुत लोगों को उनके पास भेजा भी था और स्काइप पे वो मुझे ट्रेनिंग देते थे। तो छोटी-छोटी बातें होती हैं कि हाथ को हमने वेस्ट पे रखना है तो ऐसे रखना है या ऐसे रखना है, इससे पूरे बॉडी का स्ट्रक्चर।
हम्म, हम्म, हम्म। थंब इन या आउट या छोटी-छोटी चीजें होती होंगी।
यस। अगर हम लोग साइड पोज कर रहे हैं तो हमने ऐसे नहीं करना कि हम लोग अप, अ, सिर्फ आर्म्स रेज नहीं कर रहे हैं, हमारा पर्पस ये है कि हम अपने लैट्स को फ्लेयर करके दिखा रहे हैं।
हम्म।
तो आपने एक बॉडी को प्रेजेंट कैसे किया है, इट इज प्रेजेंटेशन।
हम्म। हम्म।
आप क्या आपका आप, आप कितने रिलैक्स्ड हो, सारी चीज़ें मैटर करती हैं। और जो रियल चैंपियन होता है वो फर्स्ट लुक में you know he stands out. तो अ, मैं मैन में बहुत एक चीज़ देखती हूँ, वो मेरा इंडिविजुअल है और मुझे बोला जाता है, बाकी जजेस बोलते हैं आप बहुत ज़्यादा सोचते हो, इतना मत सोचो, लेकिन मैं बहुत देखती हूँ कि मैन की लेग्स Bodybuilding में, not in men's physique, body building, classic body building में, क्योंकि सारे मैन मैंने देखा है डोले शोले चेस्ट वेस्ट बड़ा करते रहते हैं, लेकिन वो लोग uh, अपना पोस्टीरियर डेल्टॉइड हो गया या you know this glute ham tie हो गया, पोस्टीरियर चेन हो गया, क्वाड्स हो गया, उसके फ्लेयर्स, उसके डिविजन्स हो गए, उसको सेपरेशंस हो गए, उनको उस पर फोकस नहीं करते, you know अपर बॉडी पे बहुत फोकस करते हैं।
अच्छा। हम्म। hmm. हम्म।
और फिर तो मैं जब देखती हूँ स्टेज पे जब फर्स्ट यू नो लाइन अप होता है तो मेरी नज़र ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट जाती है कि क्वाड्स किसके अच्छे हैं, वहाँ से मैं देखना स्टार्ट करती हूँ।
हम्म।
और जहाँ तक फीलिंग्स
हम्म। सबसे पहला एलिमिनेशन राउंड तो यही हो जाता है आपके लिए, क्वाड्स देख लो सबके, लेग्स देख लो, वही एलिमिनेशन हो जाएगा।
बस है क्या? हाँ, ऑफ कोर्स ओवरऑल बैलेंस होता है, लेकिन that is a very primary thing जो हम नोटिस करते हैं।
हाँ।
कभी-कभी जब दो बॉडी बिल्डर्स बहुत अच्छे होते हैं और उनके बीच में जज करना मुश्किल होता है, तब बैक पे बैक से बहुत कुछ पता लगता है, बहुत कुछ पता लगता है, क्योंकि उसके पोस्टीरियर डेल्टॉइड्स प्रोट्रूड आउट करेंगे, उसका लैट्स जो है फ्लेयर कितना होता है, जो लैट्स टू वेस्ट रेशियो है वो कितना यू नो ज़्यादा है, और ये सब चीज़ें, ब्लोटेड गट तो नहीं है, तो फिर हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं कि कोई जो चीज़ें अनदेखी होती हैं, जैसे कार्ब्स होते हैं, वहाँ से हम लोग डिसाइड कर लेते हैं कि you know किसको ज़्यादा देना है।
अच्छा। हम्म।
और एक बात ये होती है कि कंडीशनिंग हमेशा लास्ट वीक्स में होती है, लेकिन जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है वो उसको डेवलप करने में बहुत साल लग जाते हैं। तो जो बेसिक स्ट्रक्चर का आउटलाइन है, that should be a primary criteria for doing the first elimination.
हम्म। hmm.
तो these are my readings you know as an individual.
हम्म। hmm.
तो अ, दूसरा जो है कि मैं एज अ जज, खासकर जब गर्ल्स आती हैं स्टेज पे, मैं मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सोचती हूँ कि मैं उनको कंफर्टेबल फील कराऊं, क्योंकि द वेरी फैक्ट कि वो स्टेज पर आए हैं, तो मैं सबकी रिस्पेक्ट करती हूँ, क्योंकि अ, एक नॉर्मल लेडी अ, अपना अ, पेट ही कम नहीं कर पाती या सेलुलाइट में ही प्रॉब्लम होती है, और ये सारी चीज़ों से ये जो लड़कियाँ हैं ये लड़के और सब करके अपनी इंजॉयमेंट और पार्टीज और व्हाटएवर सब सेक्रीफाइस करके अ, उन्होंने किया है।
हम्म। या सब सैक्रिफाइस।
तो जब मैं उनको देखती हूँ तो I want them to feel comfortable, और जब मेरी आँखें मिलती हैं मैं सबको स्माइल करती हूँ, सबको एंकरेज करती हूँ, और बहुत conscious effort I make sure कि आई डू इट, क्योंकि I love them and respect them all. और मेरे लिए बहुत हार्टनिंग एक्सपीरियंस होता है जब बहुत सारी गर्ल्स कहती हैं कि रीटा मैम बैठी थी तो हम you know we were at ease, हमको अच्छा लगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। <laughs>
So that's it's a very very beautiful experience. और Bodybuilding कम्पीट करने के बाद भी you know वहाँ पे बैठना मेरे लिए है कि मैं अभी भी जुड़ी हुई हूँ और life long I can serve in this industry. So I am very very grateful.
बिल्कुल। बिल्कुल। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अ, अ, प्रैक्टिकली जब 18 या 20 या 10 एथलीट्स का लाइनअप है और आपने देखना चालू किया, ज़रूरी नहीं, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन आपके पास भी आता होगा, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम होती होगी कि जब आपने देखना शुरू किया तो हो सकता है उन लोगों ने फ्लेक्स किया हुआ है, लेकिन जब तक आप यहाँ पे पहुँचे वो उन्होंने, अ, अ, छोड़ दिया है मसल को, तो वो उनको तो हम एलिमिनेट कर देंगे। और माइक भी आपके हाथ में नहीं कि आप एक बार रोक के बोल दो कि जस्ट पोज अगेन या ऐसे कुछ। तो ऐसे फटाफट फटाफट वाली सिचुएशंस को कैसे डील करते हैं, खासकर शेरू क्लासिक में, अमेच्योर, सॉरी, अमेच्योर ओलंपिया में, IFBB Pro League competitions में, क्योंकि वहाँ तो आप देखते हैं it has become India's most premium and premier championship, right? वो स्टेज पे एथलीट्स ऐसे आते हैं कि जैसे पता नहीं कितने, मतलब बहुत आते हैं, राइट?
हाँ।
तो how do you deal with this?
First of all हम लोगों ने खुद इतने साल कम्पीट किया है, जब हमारी, हमें हमारे कोई वीक पॉइंट्स थे और जब डेवलप नहीं हो रहे थे तो हम लोग बाकियों को देखते थे, सीखते थे, इंस्पिरेशन लेते थे। पोजिंग के लिए मैं अपना होमवर्क बहुत करती थी, IFBB की वेबसाइट में बहुत क्लियरली स्टेटेड है। जहाँ बहुत सारे एथलीट्स होते हैं तो हम उनको टेन टेन की ग्रुप्स में या फाइव फाइव की ग्रुप्स में डिसाइड कर लेते हैं, डिवाइड कर देते हैं और उसमें से पिक करते हैं। तो जो सारे पाँच छः जजेस का पैनल होता है, you know disagreement is the key. पाँच छः जजेस का पैनल होता है तो वो अ, हम देखते हैं कि किसके कौन से कॉमन है और कौन मिस आउट हो रहे हैं।
अच्छा।
रही बात जो फ्लेक्स, जो आपने बोला कि लोग छोड़ देते हैं फ्लेक्स करना, ये हम सबको सिखाते हैं। ये पोजिंग में मुझे भी, मेरे भी गुरुज बोलते थे कि इवन अगर आप बैक लाइन में खड़े हो तो कभी भी अपने आप को ढीला नहीं छोड़ना। वो आपके, आपने जो सालों साल हार्डवर्क किया है, that is your few minutes on stage, you deserve to give your hundred percent there.
hmm. hmm.
तो शैनन ये भी बहुत बोलती हैं, ये एक ढील होती है, लेकिन जो जजेस हैं वो अंडरस्टैंड करते हैं कि you know ये अभी इन्होंने छोड़ा हुआ है, एक्सपीरियंस से उन लोगों को पता होता है कि इसने अभी ढीला छोड़ा हुआ है, इसको सामने बुला लो।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जब पैनल होता है जजेस का और जहाँ कहीं डिसएग्रीमेंट होती है तो बहुत लोग जो नोटिस नहीं हुए वो भी आगे आ जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है मोर और लेस। इतनी गलती नहीं होती क्योंकि सब बहुत सारे लोग बैठे होते हैं, सिर्फ एक जज हो या दो जज हो तो प्रॉब्लम होती है। बाकी फाइनल डिसीजन जो है वो या तो हेड जज के हाथ में होता है और या हम लोग अपनी मार्कशीट लिख के दे देते हैं।
अच्छा।
जहाँ पे स्टक होता है तो हम छोटे-छोटे you know pieces of paper पे वोट लिख के you know दे देते हैं कि ट्रंक नंबर ये, ट्रंक नंबर ये। इतने हम लोग एंग्रॉस्ड होते हैं कि हमें सिर्फ ट्रंक नंबर याद रहता है कि वो 176 ट्रंक नंबर बहुत अच्छा था और 203 इतना अच्छा नहीं था, उसकी शक्ल भी नहीं याद होती, इतना होता है कि we are so we are so quick.
हम्म।
उस टाइम बहुत कंसंट्रेशन और फोकस चाहिए होता है।
हम्म। तो अ, इस डिफिकल्ट जो ग्लैमरस फैंसी दिखता है, it's also prone to a lot of criticism. तो जब कोई आके आपको बोलता होगा कि आपने चीटिंग करी है, आपने गलत डिसीजन दिया, आ, या फिर आप वहाँ बैठे थे, गलत डिसीजन दिया जो आपके हिसाब से सही है या हेड जज के हिसाब से सही है, लेकिन सामने वाला तो इमोशनल है और बॉडी बिल्डर्स काफी इमोशनल होते भी हैं, इतनी मेहनत करके आते हैं, इतना पैसा खर्च करके आते हैं, तो कोई आपको लोग मैसेज भेजते होंगे या बोलते होंगे कि आपके सामने कैसा आपने गलत होने दिया, आप भी उन्हीं में से एक हो या आप भी गलत हो, ऐसा होता है?
Yeah. हाँ, होता है थोड़ा सा तो हमें we have to learn, we have to be matured कि क्रिटिसिज्म और नेगेटिविटी लाइफ में भी हर जगह वो फेस करके उसको ओवरलुक करना, ये एक लाइफ वैल्यू है।
हम्म।
दूसरी बात ये कि हमारी कॉन्शियंस जानती है कि हमने चीटिंग नहीं किया तो हम मुस्कुरा देते हैं, कोई बात नहीं।
हम्म।
और तीसरी बात ये कि कुछ चीज़ें जो हैं वो कलेक्टिव डिसीजंस होती हैं, हेड जज के हाथ में होती हैं, और ये जो एथलीट है उसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है कि एक सब्जेक्टिव स्पोर्ट है। It is a subjective sport, <coughs> totally quantitative नहीं है।
hmm.
जैसे आप एक रेस भाग रहे हो, आपने रेस में जो आप उसको स्लो मोशन में रन कर सकते हो और you know fraction of second को भी कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन Bodybuilding जो है वो you have to respect the judges, और ये सारी आर्ट्स में होता है।
हम्म। hmm. हम्म।
जैसे म्यूजिक कंपटीशन है, म्यूजिक में मैंने बहुत अच्छा गाया लेकिन जज को यू नो कोई चीज़ नहीं पसंद है, तो वो वो ये चीज़ें हारना जीतना, इस चीज़ों को ओवरकम करना, ये एथलीट के लिए भी एक प्रोसेस है ऑफ इवॉल्विंग और जजेस के लिए भी एक बहुत बहुत प्रैक्टिस की बात है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, या
लेकिन जजेस मोर और less they are very experience, उनको पता होता है। अभी वन ऑन वन जब कोई आता है तब हम उसको बता सकते हैं कि आपके अंदर क्या प्रॉब्लम थी।
हम्म,
मैं आपको एज एन एथलीट अपना एक बहुत छोटा सा एक्सपीरियंस बताती हूँ।
बिल्कुल।
मैं बार्सिलोना में थी और मेरे कोच उस टाइम थे अहमद अस्कर, जो ऑक्सीजन जिम कुवैत से हैं, और उनके एक ईट स्मार्ट वहाँ पर एक कंपनी है, अगर आपने सुना होगा, बहुत अच्छी फूड जॉइंट है ओनली फॉर बॉडी बिल्डर्स।
हम्म, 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 नहीं, मैं नहीं जानता हूँ। हम्म,
हाँ, के ओनर्स जो हैं वो भी थे, he was one of the जजेस। तो कंपटीशन के बाद मैं आई और मैंने बोला मेरी प्लेसिंग जो थी वो I am not happy with it, और मैं वाकई में नहीं थी। तो इसीलिए जब कोई बॉडी बिल्डर बोलता है मैं समझती हूँ, क्योंकि मेरे साथ भी हुआ हुआ है। तो उन्होंने मुझे बोला कि आप मुझे अभी पूछ रहे हो, मैं कुछ नहीं बोल सकता, हज़ारों एथलीट्स आए हैं, एक एक टाइम पर सत्तर सत्तर women were there on stage, आप मुझे कोई फ़ोटो या वीडियो दिखाओ तब मैं आपको बताऊंगा। तो जहाँ कहीं हम एलिमिनेशन राउंड में निकले, उन्होंने बोला एज अ जज मेरी लिमिटेशन ये है कि मेरे पास सेवेंटी वुमेन है और मैंने एक मिनट के अंदर उसमें से टेन पिक करनी है, मैं किसको पिक करूँगा? जो कि अच्छा वो मास्टर्स डिवीजन था, मैंने ट्वेंटी ईयर ओल्ड जहाँ थी वहाँ मैं जीत गई, लेकिन जहाँ मास्टर्स डिवीजन था मैं नहीं जीती।
हम्म,
तो मेरे पास भी बहुत बड़ी कंप्लेन थी कि जो सारी ओल्ड लेडीज थी, मैं बीस साल की लड़की को हरा सकती हूँ लेकिन ओल्डर वुमेन को मैं नहीं हरा सकती, ये मेरे को प्रॉब्लम।
हम्म, हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उन्होंने मुझे बोला कि जो, क्योंकि मास्टर्स डिवीजन में कोई हाइट वेट कुछ भी नहीं होता, there is just one division, और हाँ, उसमें ओपन में सेवेंटी वुमेन थी, सेवेंटी, और वो किसको पिक करेंगे जो थोड़ी यू नो जिनका साइज थोड़ा स्ट्रक्चर बड़ा हो, उनके कंपैरिजन में मेरा स्ट्रक्चर बहुत छोटा था।
<laughs> हम्म, open कैटेगरी, यस।
तो उन्होंने टेन लोगों को जो पिकअप किया वो ऐसे थी। जो सेकंड थी क्राइटेरिया था कि मेरी जो लेग्स थी वो थोड़ी सी एज कंपेयर टू जितना मेरा अपर बॉडी वेल डेवलप था उतना मेरा लेग्स जो थी उसमें उतनी डेवलपमेंट नहीं दिख रही थी। तो उन्होंने जब फोटोज देखी, कंपैरिजन देखा, मुझे इंडिविजुअल मुझे देखो आई एम लुकिंग फैंटास्टिक, लेकिन जब दूसरे से कंपेयर करते हैं तब डिफरेंस पता लगता है कि हम लोग, मैं आपको अपनी वीकनेस से बता रही हूँ, you know, so that I am also giving a message indirectly कि अपनी जो कमियां होती हैं उसको एक्सेप्ट करके उसके ऊपर वर्क करना आना चाहिए।
थी। हम्म, hmm, वर्क करो।
अब जो मेरी लेग्स हैं वो लास्ट तक मैं वन रेप मैक्स और you know four to six reps पे रही कि फास्ट ट्विच मसल फाइबर में हाइपरप्लेशिया और हाइपो ये जो हाइपरट्रॉफी होती है, सार्कोप्लाज्मिक हाइपरट्रॉफी होती है, उससे साइज बढ़ता है और मैं पूरा उसी सब थ्योरी के हिसाब से वर्क करती रही। जब मैंने अपना भरतनाट्यम रीस्टार्ट किया और मैं बॉडी बिल्डिंग से रिटायर हो गई, my legs became wonderful, fantastic. तो मैंने कहा जब मैं कर रही थी तब तो नहीं था, उसका रीज़न क्या था कि मैं आइसोमेट्रिक होल्ड्स कर रही थी और एंड्योरेंस एक्टिविटीज़ कर रही थी, एंड देन आई रियलाइज कि मेरे लेग्स में टाइप टू जो स्लो ट्विच मसल फाइबर्स हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा था।
अच्छा। ज़्यादा है।
सो, जैसा आपका बॉडी स्ट्रक्चर हो, आपने अपने एक्सरसाइजेस को ऐसे डिज़ाइन करना है।
हम्म।
तो ये बातें आदमी गलतियां करके या एक्सपीरियंस से रियलाइज़ करता है।
हम्म।
तो दोनों तरफ, जजेस की तरफ से और एथलीट्स की तरफ से, ये एक इवॉल्विंग स्पोर्ट है। यूएसए में, यूके में प्रॉब्लम होती है, इतनी नहीं होती क्योंकि वो बहुत चीज़ें बिना कहे भी समझते हैं।
ओके।
यहाँ पे थोड़ा हाइप भी क्रिएट किया जाता है, थोड़ी नंबर ऑफ फेडरेशंस बहुत ज़्यादा है, सबको पता है कि मेंटली हम इमोशनल लोग हैं, प्रेशर में आ जाएंगे, तो इसीलिए ये थोड़ा कंप्लेनिंग ज़्यादा होती है।
हम्म। हम्म।
तो एज ए सीनियर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ओके हम लोग चुप रहेंगे, स्माइल करेंगे, कोई बात नहीं, जो होता है होने दो, लेकिन जब वन ऑन वन आएंगे तो हम उनको पूरे बड़े प्यार से समझाएंगे।
हम्म।
इसलिए मैं बहुत लोगों को बोलती हूँ कि मेरे से अगर आपको मुझसे प्रॉब्लम है तो meet me in person and I will tell you the problem.
Okay, okay, fair enough. Uh, मेरे पास दो प्रैक्टिकल सवाल हैं जो आई थिंक एथलीट कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छे रहेंगे और इन सवाल को हम हर जगह पोस्ट करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएं। पहला तो ये कि मुझे तीन से पांच ऐसी चीज़ें बताइए जिससे IFBB Pro League के दिसंबर वाले कंपटीशन में या जनवरी या जनरली मार्कअप एक एथलीट गेन कर सकता है, और तीन चार पांच ऐसी चीज़ें जिससे मार्क डाउन हो सकता है।
अ, अ, ये तो actually division to division matter करता है। तो सबसे पहले मैं ये बोलूँगी कि आईएफबीबी की जो वेबसाइट है उसमें क्राइटेरिया पढ़ें, बिकॉज बहुत सारे लोगों को क्राइटेरिया ही नहीं पता, पोजिंग टेक्निक्स नहीं पता कि आपने अपनी बॉडी बना दी बट आपने इल्यूजन कैसे क्रिएट करना है, अपने वीक पॉइंट्स को यू नो हाईलाइट नहीं करना, स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पॉइंट्स को हाईलाइट करना है और किस पोज की क्या डिमांड है।
ठीक है, बिल्कुल फेयर इनफ। हम्म,
और दूसरी बात ये कि जो अपने वीक पॉइंट्स हैं उस पर कैसे वर्क करना है और स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पे कैसे वर्क करना है।
हम्म।
अ, हमेशा आउटर स्ट्रक्चर जो है उसके ऊपर बहुत ध्यान होना चाहिए। जो कंडीशनिंग है वो आना आने में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती इफ़ यू आर डिसिप्लिन, लेकिन स्ट्रक्चर जो है उसको चेंज करना, it is like literally sculpting your body, क्योंकि आपने वहाँ वहाँ जो होता है अपने जेनेटिक्स को भी यू नो सुपर सीड करना है, तो that is a main thing.
हम्म, हम्म।
तो मेन क्या है कि अपने uh, जो जो क्राइटेरिया है, जो आपने डिवीजन चूज करी है, वो अपने जेनेटिक डिस्पोजिशन के हिसाब से क्राइटेरिया चूज करो। If you are too large, अभी रिसेंटली एक कॉम्पिटिशन में हुआ था नेशनल्स में कि there was a guy with fantastic structure, बहुत ज़बरदस्त उसका बॉडी था।
अरविंद, साउथ इंडियन अरविंद।
<laughs> हाँ, फैंटास्टिक। ओलंपिया में uh, अगर वो जाते डेफिनेटली वो कंसिडर होते। <coughs> I am not saying that because I have seen people who are big you know in Olympia, but generally you know वो जजेस का प्रेरोगेटिव होता है, यू नो, uh, जैसे कि जजेस बैठे थे और डॉक्टर uh, सोम थे हमारे साथ, and he felt that he is too big, तो men's physique he could have done classic body building. अगर उन्होंने मेंस फिजिक चूज किया है, there could be a possibility कि उनकी लेग्स उतने डेवलप नहीं थे, so then he will need to work on his legs because he was wearing shorts.
हम्म।
तो कभी किसी का ना अपर बॉडी बहुत वेल डेवलप होता है, लेकिन उसके जो लेग्स हैं, क्वाड्स हैं, वो उतने डेवलप नहीं होते, तो वो मेंस फिजिक में चले जाते हैं।
हम्म।
और, अ, उसके बाद they have to do one thing कि जो अपने बहुत ओवर डेवलप पार्ट्स हैं उनको डीट्रेन करो। You know, you have to choose.
अच्छा।
आपको क्लैरिटी च-, होनी चाहिए कि आप क्या चाहते हो। अगर आप बहुत कार्ब लोड करके आके बहुत, अ, पंप अप हो जाओगे and you will become so big, knowing आपको मालूम है कि you are, you have a very big structure, तो then you have to, uh, you know, you have to create a balance. तो हम बैलेंस, सिमेट्री, अ, IFBB की वेबसाइट पे लिखा है कि अगर आपका कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पार्ट है वो आपके लिए डिसएडवांटेज हो सकता है।
हम्म।
तो मैंने ऐसे एक्चुअली विमेन में खासकर देखे हैं कि जो बिकिनी एथलीट्स हैं, जो बहुत मस्कुलर हैं, उनको बोला जाता है कि एक-एक साल डोंट डू वेट ट्रेनिंग। एक अफ्रीकन लड़की थी, उसका बॉडी नेचुरली पूरा बॉडी मस्कुलर था और she wanted to compete in bikini. तो उसने बोला मैं अभी, मेरे को मेरे कोच ने बोला है कि एक साल मैंने वेट ट्रेनिंग करना ही नहीं है, क्योंकि मैं, अ, कुछ भी करती हूँ, मतलब लाइट वेट से भी करती हूँ तो उसके, उसका बॉडी बहुत मस्कुलर और पंप अप हो जाता था।
ओके।
तो क्योंकि यू नो अफ्रीकन की कैसा, कैसा जेनेटिक्स होता है, तो you have to work according to your genetics, you have to be very clear about the criteria.
हम्म। हम्म। hmm. hmm.
अ, दूसरा मैं एक बात जो मैं <laughs> बहुत बोलती हूँ, अ, जब एथलीट स्टेज पे होते हैं, अपना जो ट्रंक नंबर है वो जजेस को विजिबल होना चाहिए। यू नो, अ, राइट में पहन लेते हैं और उसको छुपा लेते हैं, उसके ऊपर टैनिंग क्रीम डाल देते हैं, और कभी-कभी जल्दी में 5 जजेस होते हैं, 2 जजेस ने देख लिया, 2 जजेस ने नहीं देखा, तो कभी-कभी वो बुला-बुला के बोलें तो सारा जो शो का फ्लो टूट जाता है।
हम्म।
तो वन मस्ट मेक श्योर कि जो मेरा ट्रंक है, ट्रंक नंबर है, ये बहुत छोटी सी बात है लेकिन it can cost you a lot.
हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
तो आपने उसको, अ, और जो पोजिंग ट्रंक्स हैं या कंपटीशन सूट है वो सही होना चाहिए। ये बहुत बेसिक होमवर्क है। अ, ये तो है कि वेट ट्रेनिंग करनी है, अपने वीक पॉइंट्स पे, अ, हमने वर्क करना है, स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पे कैसे वर्क करना है, उसको प्रेजेंट करना है, ये तो सबको मालूम है।
हम्म। हम्म।
और, अ, जब कोई, अ, जब आपका स्टेज पर नंबर आता है तो स्टेज के पीछे रिलैक्स होना चाहिए। बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी स्टेज के पीछे पंपिंग करने से नहीं बनेगी। यू नो, आपने जो पूरे साल किया है, वो आप उस टाइम पर नहीं कर सकते, यू नो, स्टेज के पीछे खड़े होके एक दूसरे को देखते हैं, वो पंप कर रहे होते हैं, उनको टेंशन में, उनको देख के टेंशन में आ जाते हैं और फिर वो पंप करके थक जाते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर जब वो स्टेज पर जाते हैं तब उनको प्रॉब्लम आती है।
हम्म।
That is the time to relax, that is the time to meditate.
hmm, Very well said. Hmm.
So, uh, these are the things जो कि कोई बताता नहीं है और, uh, ये चीज़ों पर बहुत ध्यान रखना चाहिए।
ओके। स्माइल कितना इम्पोर्टेंट है?
कार्ब लोडिंग को स्माइल बहुत इम्पोर्टेंट है। <laughs> स्माइल बहुत इम्पोर्टेंट है। एक, अ, बहुत सीनियर एथलीट है फिगर में, अ, Ellen Berg, uh, you know she was in, uh, San Marino with me. उन्होंने एक प्रो शो किया था। वो मुझे बता रही थी कि मैं सिर्फ स्माइल कर, की करने की वजह से मेरा, मैं एक कंपटीशन जीती थी, क्योंकि, अ, you know you smile through your eyes. ये बात मुझे केनी वलाश ने भी बोली थी कि you smile through your eyes and वो सारा जो जज का अटेंशन है ना, वो आपकी स्माइल पर, प्रेजेंटेशन पर एक जनरल अट्रैक्टिवनेस देता है स्माइल।
हम्म।
और, अ, अ, जो जजेस हैं वो कनेक्ट करते हैं विदाउट रियलाइजिंग, यू नो, हर एक कोई, अब मैं इस बात को कॉन्शियसली रियलाइज करती हूँ, मैं अवेयर हूँ कि नहीं मैंने तुम्हारा स्माइल नहीं कर दिया, तुम मेरे दुश्मन भी हो तो मैं तुम्हारा बॉडी देखूँगी, अच्छा है तो I will give you marks, you know, I am like that.
हम्म। हम्म। हम्म।
But lot of people subconsciously, you know that there are different judges, there are different panels in wherever you go in the world.
हम्म।
कहीं भी दुनिया में आप जाते हो, डिफरेंट स्टेट्स में जाते हो, कुछ जजेस हैं जो एक्सपीरियंस भी नहीं है।
हम्म।
तो, अ, स्माइल से आप, अ, बहुत चीज़ें कॉन्कर कर, कर सकते हैं स्टेज पे, क्योंकि आप जजेस से इंस्टेंटली कनेक्ट कर रहे हैं।
हम्म।
आप, अ, एक सबकॉन्शियसली ये भी दिखा रहे हो कि आप बहुत कॉन्फिडेंट हो, आप रिलैक्स्ड हो, आपको पता है आप क्या करने आए हो यहाँ।
अ, आपको पता है बिल्कुल, या।
So smile makes a huge difference.
Okay, thank you for that answer. अब आता है रैपिड फायर राउंड। इसमें मैं आपसे कुछ सवाल पूछूँगा और आपको उनके पॉलिटिकली डजेंट मैटर वाले जवाब देने हैं। हाँ, रियली व्हाट इट इज। हाँ, अ, इसमें आपके फेवरेट्स भी हो सकते हैं but choice between the two भी हो सकती है। हम्म, अगर आप IFBB Pro League जज नहीं होते तो आप क्या कर रहे होते?
<laughs> What a question. शायद मैं, आई डोंट नो, लाइक क्योंकि मैं बॉडी बिल्डिंग में थी तो मैं, बट लेकिन मैं एक, अ, टीचर और गाइड ज़रूर होती। मैं अगर बॉडी बिल्डिंग के बाद होती तो शायद मैं एक, अ, अ, कोच होती और मैं, अ, गाइड करती लोगों को, लेकिन, अ, जो मैं अभी भी कर रही हूँ, बस जज नहीं होती। बट मैं, अ, जब मैं छोटी थी तब मैं डॉक्टर बनना चाहती थी। I was very clear about that.
okay, ओके।
या
सारे IFBB मेंस फिजिक के सारे IFBB Pro card winners में से आपका फेवरेट कौन है?
अ, मुझे एक एथलीट बहुत अच्छे लगते हैं, अभी वो कम्पीट नहीं करते, but his name is Sadik Hadzovic. Sadik, हाँ।
Okay. हम्म, हम्म। और इंडिया में?
<laughs> इंडिया में, इंडिया में तो बहुत सारे हैं, सारे ही अच्छे लगते हैं।
मैं आपको नाम बता सकता हूँ अगर आपको चाहिए तो। जुनैद, मनोज, भुवन, अ, उसके अलावा लोवीश वाही, अ, उसके अलावा निशांत बंसल, उसके अलावा, अ, और कौन-कौन है, अब तो मैं ही नाम भूलने लग गया हूँ मुझे लग रहा है।
Yes, Manoj and, uh, Bhuvan, yes, because Bhuvan has, uh, reached Olympia, so I really respect that. उसने वो एक, uh, Indian जेनेटिक्स को, uh, you know, एक नेक्स्ट बूस्ट दिया है कि इंडियंस को एक फेथ हुआ है कि हमारे जेनेटिक्स के साथ हम पहुँच सकते हैं।
हाँ। हाँ।
मनोज पाटिल जो है वो मैं उसको पर्सनली जानती हूँ, उसने बहुत सालों से मेहनत करी है।
हम्म।
मुझे, अ, अ, सिद्धांत जायसवाल, मैंने उसकी जर्नी देखी है कि बहुत उसने, बहुत साल उसने मेहनत करी है। वो प्रो नहीं बना है, लेकिन, अ, I feel he is very very hard working, और वो उसका never, uh, give up never die वाला जो एटीट्यूड है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। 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 उसके अलावा आपके और कौन-कौन फेवरेट हैं, चाहे वो बॉडी बिल्डर्स हैं, इंडिया की बात कर रहा हूँ, चाहे वो प्रो कार्ड विनर्स हैं, नॉन प्रो कार्ड विनर्स हैं मेल में, चाहे वो बॉडी बिल्डर्स हैं कि मेंस फिजिक के एथलीट हैं, आपके फेवरेट कौन-कौन हैं? जैसे सिद्धांत आपने एक नाम लिया, उसके अलावा और किन-किन लोगों को you love to?
जुनैद भी है, Junaid very, uh, loving towards me, I am very grateful. और सुहास खामकर, मैं, uh, मतलब अगर मुझे बोलो, uh, अक्रॉस डिवीजन तो I really like Suhas Khamkar, uh, because, uh, you know मैं जानती हूँ उसकी जर्नी 2001 से, उसने, uh, कितना बड़ा उसका एग्जाम्पल है।
हम्म। हम्म।
अ, <clears throat> छोटे से एक वो क्या होता है उसको महाराष्ट्र में क्या बोलते हैं आई डोंट नो, लेकिन छोटा सा एक कमरा था, ये शायद बा-, बात बहुत लोगों को पता नहीं है।
चौल।
हाँ, हाँ, बहुत लोगों को पता नहीं है, अ, लेकिन वो उसमें एक, अ, बस एक छोटा सा स्टोव था, उसमें वो चिकन बॉईल कर लेता था और, अ, बाहर से कोई लेडी रोटी बना देती थी और वो जाता था और वो कभी अपना वर्कआउट मिस नहीं करता था।
चौल।
अ, उसका एक बहुत क्लोज एसोसिएट था उदय, जो, अ, मतलब अब कम्पीट नहीं करता, he is like now in his forties, जो, अ, सुहास का राइट हैंड था। मेरे, जब मेरे पास बहुत सारे पेट्स थे तो मेरे घर में भी आके रहा है वो, और वो बताता था कि हजार हजार स्क्वाट्स ये लोग लगाते थे।
अच्छा।
तो आप देखो सुहास खामकर, अ, सुहास खामकर ऐसे नहीं है, उसका अगर जब शुरू में, अब तो देखो एज के साथ लॉट ऑफ थिंग्स हैपन, उसको अपनी लाइफ देखनी है, बच्चे देखने हैं, उसको एक बार मैंने फ़ोन पे कहा था अब आप अपनी फैमिली देखो, don't focus too much, you know, मैंने ही उसको बोल दिया था।
वाओ।
बट <clears throat> उस टाइम पे जब you know and, uh, you know maybe 2 decades back, uh, वो जब स्टेज पे जाता था तो उसके ऐसा लोग इसके बारे में बोलते थे कि इसके इतने छोटे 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 कहाँ से कौन से मसल निकल के आते हैं ये भी नहीं पता चलता, यू नो ये, ये क्या है, you know he was really like that.
<laughs>
Uh, un-, uh, you know, unfortunately पहले बहुत ज़्यादा फोटोग्राफी नहीं होती थी, मैंने भी बहुत फोटोग्राफिक और वीडियो रिकॉर्ड नहीं रखा। मैं किसी फॉरेन कंट्री में जाती थी, अकेली जाती थी, कम्पीट करके आ गई, एक भी फोटो नहीं खींची।
हम्म। हम्म।
उस टाइम सोशल मीडिया इतना नहीं था, तो यू नो वो एक रिग्रेट रहा है।
हम्म। या बिल्कुल।
तो सुहास खामकर अक्रॉस, all divisions. I really like him, I really respect him.
Hmm. Anybody in the new breed, in the new generation जो आज 30 बिलो हैं और अभी चढ़ रहे हैं सीढ़ियाँ, एनी नेम यू रिकलेक्ट और इंस्टाग्राम पे आप उनको देखती हैं, फॉलो करती हैं, ऐसा कोई?
अ, मुझे नाम तो याद नहीं है, लेकिन एक लड़का है जो कश्मीर से था, जब तभी कास्ट्रो आया था। <coughs> शायद हाँ, हाँ, वो मुझे अभी भी याद है, ट्रंक 176, वो याद, बिकॉज मैं, अ, जब जजिंग पैनल में थी और, अ, मैंने उसको फर्स्ट पोजीशन दी थी, तो तभी Castro was a very big star.
सुबील ताहिर।
और मुझे ऐसा डर लग रहा था कि क्योंकि हेड जज आए थे यूएसए से, और, अ, मुझे ऐसा लगा कि मैं, मैंने इसको दिया नहीं है, कहीं मेरे मतलब मुझको क्वेश्चन ना करें, तो मैं डर रही थी।
हम्म, यस।
लेकिन, अ, आई वाज वेरी हैप्पी कि यू नो, uh, इट वाज एक्नॉलेज और उनकी भी सेम जजमेंट थी। और, uh, उन्होंने मुझे बोला, मैंने जब उनको बताई ये बात कि I was worried but I felt that my conscience, whatever my conscience says I have to do that. तो उन्होंने मुझे बोला कि ये लड़का इसमें कैपेबिलिटी है, अ, ओलंपिया में जाने की। नो, मैं उसको पर्सनली जानती भी नहीं, अ, मतलब आई शायद इंस्टाग्राम पे देखती होंगी, बट, अ, उतना मैं <clears throat> बहुत ज़्यादा एक्टिव भी नहीं हूँ सोशल मीडिया पे हूँ, लेकिन उतनी नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो बट, uh, मुझे उसका बॉडी, uh, वाकई में, एंड आपको अभी मैं बताऊँ, यू विल कनेक्ट, उसके क्वाड्स बहुत अच्छे हैं। <laughs>
<laughs> उनका हमने रिसेंटली पॉडकास्ट किया था, मैं आपको लिंक भेजूँगा व्हाट्सएप पे, आप देखना ये पॉडकास्ट की स्क्रीन को हाफ और हाफ में डिवाइड करते हैं, बेचारा हाफ में फिट ही नहीं हो रहा था।
उसके क्वाड्स बहुत अच्छे हैं। <laughs> हाँ,
<laughs> एंड ही इज जस्ट 23, 23 साल के हैं वो, और 23 साल के या मॉन्स्टर हैं वो, मतलब अगर वो 23 में ऐसे हैं, एंड लाइक यू वो भी काफी स्पिरिचुअली इंक्लाइंड हैं।
अच्छा,
मैं आपको लिंक भेजूँगा, आप देखना, आपको मजा आएगा जब भी आपको समय मिलेगा।
अच्छा, हाँ,
Amazing, amazing guy for sure.
उसको मैं पर्सनली नहीं जानती, बट यू नो 23, आई मुझे ये भी नहीं पता था वो 23 के हैं।
ओके।
अ, तो ये मेरी बहुत अनबायस्ड व्यू थी, इसीलिए you know, but and I like Arvind Kumar also, you know, he is, he is like very very hard working.
हम्म। hmm.
उन्होंने इनिशिएटिव लिया है अहमद असगर से सीखने का। अहमद असगर से मैं भी सीखती थी, और, अ, अ, यू नो, अ, वो जो उनको एक आइसोलेटेड विक्ट्री नहीं मिली वो मैटर नहीं करता, but he is, he is fantastic, क्योंकि वो जो उन्होंने शोल्डर्स डेवलप करी हैं और जो उनका बैक टू वेस्ट रेशियो है वो बहुत फेनोमिनल है, बहुत ज़्यादा।
हम्म। हम्म। हम्म।
I think nobody has got that kind of structure, specially upper body.
हम्म। Okay. Okay. Very quickly, your favorites from women's bodybuilding, physique, bikini, figure, etc.
Bikini में, uh, I think, uh, Rutuja is very good.
Okay.
Rutuja, हाँ, और, uh, फिजिक में, uh, एज ऑफ नाउ यास्मीन, Yasmin is good.
हम्म।
But Yasmin is not competing, uh, but, uh, physique में we don't have many. Uh, Yasmin is good.
hmm.
और, uh, figure में दीपिका, दीपिका is good.
चीज, वो तो इंसान भी शायद बहुत अच्छे हैं।
हाँ, Deepika is good. But, uh, uh, I hope that they will compete soon, but they are the ones I like.
Okay, okay. Now rapid fire तो ओवर हो गया। आपके लिए हमने बहुत हल्का रैपिड फायर रखा था, नहीं तो हम इसको बहुत तगड़ा करने वाले थे और आपसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस पूछते, लेकिन वो नहीं किया। We don't want you to be on the spot because, uh, ये कॉन्वर्सेशन बस it's just full of joy and it should remain full of joy, है ना?
Yeah. <laughs>
या, या। Uh, वन लास्ट मैसेज 2000, मैं खास तौर पे लाइफ के लिए नहीं, ये, ये दिसंबर वाले बिग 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 इवेंट के लिए वन लास्ट मैसेज आपकी तरफ से, uh, सारे लोगों को जो आपको देखने वाले हैं, रीटा मैम बैठी है नीचे, उनके लिए।
Uh, because this is coming post-pandemic, so I will just say that, uh, don't take it, uh, so seriously that you know you are affecting yourself, your general health. So, a uh, lot of people who have suffered because of COVID is because of comorbidities. So of course, um, if I may say so, uh, with due apologies to everybody, ki, um, you know, the PED and AAS, they are not related to, uh, the, you know, hydro, this corticosteroids. They are different class of steroids. But, uh, I would just say that get ready to be ready.
hmm.
अभी, uh, 6 महीने बाकी हैं एंड, uh, जो Bodybuilding है, it's a lifelong process, it's a journey. Uh, हम लोग जीतें या हारें, हम जब स्टेज पर होते हैं, हमने जो स्टेज की पिक्चर्स खींची हैं और उसमें हमने क्या सीखा है, ये हमारी रेस्ट ऑफ द लाइफ, जो बाकी लाइफ को, uh, कैसे इम्पैक्ट करता है, हमको वो मैसेज लेके जाना है।
हम्म।
और, uh, अगर हम लोग ये सोचें कि हमने वो मेडल नहीं जीता तो हम बहुत, uh, हमारी लाइफ बर्बाद हो गई, that's a very very, uh, unfortunate attitude. Bodybuilding should be done for building your body, presenting yourself, uh, creating memories.
hmm.
और जो हमने उसमें अपने माइंड को कंडीशन किया है, uh, कि हमने ऐसी डाइट खानी है, उल्टा सीधा नहीं खाना और, uh, टाइम से सोना है, एक्सरसाइज, वो हैबिट फॉर्मेशन जो है वो हम लाइफ लॉन्ग अपनी ओल्ड एज तक कैसे कैरी कर सकते हैं ताकि हमारी अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ हो।
हाँ।
ये अपने आप के लिए भी और सोसाइटी के लिए भी बहुत बड़ा एग्जाम्पल है और ये हर बॉडी बिल्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So I would just say, because अभी कुछ भी सर्टेन नहीं है, uh, you know, uh, we don't know about the third wave, this, that. So I will say just get ready to be ready. मतलब अगर आपका स्ट्रक्चर अच्छा है, आप बिल्कुल उल्टी सीधी कुछ खा नहीं रहे हो, आप डाइट कर रहे हो, यू नो, नेचुरल वे में जो Bodybuilding कर सकते हो वो करो। एंड जब last couple of months, uh, 8-10 weeks आ जाएँगे, then focus on the other part, you know, कि हमने now I have to actually go on stage. At this stage this is what you should be doing.
All right, uncertainty तो है, लेकिन मैंने तो अपने टिकट्स अभी से करा लिए हैं। <laughs> दो दिन।
Wonderful. मैं भी I am looking forward, मैंने अपना ड्रेस बनवा लिया है।
<laughs> ठीक है।
<laughs>
डॉक्टर रीटा, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा और आई एम श्योर अ, वैसे आपने अपने कॉन्वर्सेशन में इतने सारे एस्टीम्ड फॉरेनर एथलीट्स के नाम लिए हैं और कोचेस के आपने नाम लिए हैं कि आई एम श्योर जो इस खेल में काफ़ी समय से हैं या एक लेवल पे पहुँच चुके हैं, वो ये नाम काफ़ी अच्छे से समझ पाएँगे, रिलेट कर पाएँगे कि आपने किन लोगों के साथ काम किया है, किन लोगों के साथ टाइम स्पेंड किया है। अ, आपने हमें टाइम दिया, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। ठीक है, थैंक यू सो मच। मुझे लगता है कि ये जर्नी हमारी, आपकी हमारी जर्नी पॉडकास्टिंग की या बात करने की ख़त्म नहीं होती है इस मिनट, ये शुरू होती है। आगे आने वाले बहुत सारे समय में आपसे कनेक्ट करने का मौका मिलेगा तो हम ज़रूर करेंगे और आपसे बात करते रहेंगे। Thank you so much doctor Rita.
Yeah. Thank you so much for having me. And, uh, one thing I would just like to clear, when you say doctor, I feel very, very humble. I have my doc. I'm not a medical doctor because इसको बात को लेके कुछ, uh, uh, you know, controversy हुई थी.
Yeah.
I'm not a medical doctor. मुझे honorary doctorate United Nations Diplomatic Mission से मिला है for women and child empowerment because of my life journey. So I would just like to clarify this to all the other people. And, uh, thank you so much for having.
And yet you are Doctor Rita. Yes. Thank you. Thank you, doctor.
Yes, yes, of course I am. <laughs> Thank you. Thank you so much.
<laughs> Bye-bye.
Bye.
Bye.
Bye-bye.